हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel DS math tutorial Raiyatunda में। तो दोस्तों आज की इस क्लास में हम पढ़ेंगे दर्पण की फोकस दूरी व दर्पण की वक्रता त्रिज्या में संबंध दर्शाना। और आज के इस क्लास में हम पढ़ेंगे कि सिद्ध करो कि दर्पण की फोकस दूरी एफ वक्रता त्रिज्या आर की आधी होती है या फिर वक्रता वक्रता त्रिज्या आर फोकस दूरी एफ की दोगुनी होती है, दोनों एक ही बात है। तो सबसे पहले तो बनाते हैं एक एक अवतल दर्पण। तो सबसे पहले तो बनाते हैं एक अवतल दर्पण। ये हमारा एक अवतल दर्पण, अवतल दर्पण। तो ये हमारा एक अवतल दर्पण। अब अब यहाँ पर मान लेते हैं कि इस प्रकार ये रेखा है और ये हमारा दर्पण का ध्रुव है जिसे बोलते हैं पी से। तो ये पी हमारा दर्पण का ध्रुव है और यहाँ पर मान लेते हैं कि सी हमारा दर्पण का वक्रता केंद्र, ये हमारा दर्पण का वक्रता केंद्र। और अब यहाँ पर मान लेते हैं कि ये किरण आपतित हो रही है, इस प्रकार ये किरण आपतित हो रही है और यहाँ पर आकर यहाँ पर टकरा रही है और यहाँ से परावर्तित होकर यहाँ इस प्रकार जा रही है। तो इस प्रकार ये आपतित किरण है और ये यहाँ से परावर्तित होकर इस प्रकार जा रही है। यहाँ पर मान लेते हैं कि बिंदु है हमारा एम। अब दोस्तों हम अब ये हमारा एक प्रकार से एक अवतल दर्पण और ये है, इसे एक प्रकार से मान सकते हैं कि ये वृत्त का भाग है, वृत्त, और ये इसका वक्रता केंद्र। तो हम जानते हैं कि जब वक्रता केंद्र यानी केंद्र से वृत्त पे, वृत्त के कहीं भी हम परिधि में कहीं भी कोई रेखा खींचते हैं तो वो उस पर लंब होती है। तो यहाँ पर हम यहाँ पर इस वक्रता केंद्र से यहाँ पर हम एम पर एक रेखा खींचेंगे तो यहाँ पर ये रेखा एम पर लंब होगी। वक्रता केंद्र सी से एम पर खींची गई रेखा क्या है, एम बिंदु पर लंब है। तो यहाँ पर ये जो हमारी सी एम रेखा है वो एक प्रकार से लंब का काम कर रही है और ये हमारी आपतित किरण। तो यहाँ पर हम जानते हैं कि जो जो आपतित किरण होती है और अभिलंब होता है उन दोनों के बीच का कोण होता है उसे मानते हैं हम आपतन कोण, और हम मान लेते हैं इसे आई, क्योंकि आपतन कोण को सामान्यतः आई से लिखते हैं। तो ये हमारा आपतन कोण और और जो हमारा अभिलंब होता है और जो परावर्तित किरण होती है उनके बीच का कोण होता है उसे बोलते हैं परावर्तन कोण, उसे सामान्यतः आर दर्शाते हैं। तो ये हो गया हमारा परावर्तन कोण आर। तो अब यहाँ पर हम जानते हैं कि यहाँ पर हम जानते हैं कि ये हमारा आपतन कोण और ये हमारा परावर्तन कोण है, और हम जानते हैं कि परावर्तन के नियम से क्या होता है कि परावर्तन के नियम से होता है कि आपतन कोण और परावर्तन कोण हमें सॉरी हाँ आपतन कोण और परावर्तन कोण हमेशा बराबर होते हैं। तो सबसे पहले तो लिखेंगे कि चित्रानुसार, यहाँ पर लिखते हैं चित्रानुसार अब यहाँ पर लिखेंगे कि कोण, कोण यहाँ पर नाम दे देते हैं ए, और यहाँ पर एम, और यहाँ पर सी, और यहाँ पर ये हमारा मुख्य फोकस एफ, क्योंकि जो परावर्तित होकर जो किरण जाती है वो मुख्य फोकस से ही गुजरती है। तो ये हो गया हमारा मुख्य फोकस, और यहाँ पर नाम दे देते हैं बी। तो यहाँ पर लिखेंगे कि कोण ए एम और सी, कोण ए एम और सी बराबर है हमारा कोण आई, क्योंकि ये हमारा आपतन कोण, आपतन कोण और कोण ये कोण, कोण सी एम और एफ, कोण सी एम व एफ बराबर है हमारा कोण आर, क्योंकि ये हमारा परावर्तन कोण। तो इस प्रकार होगा हमारा आपतन कोण और ये परावर्तन कोण। अब यहाँ पर हम जानते हैं कि परावर्तन के नियम से आपतन कोण व परावर्तन कोण बराबर होते हैं। तो यहाँ पर लिखेंगे कि चूंकि कोण आई बराबर कोण आर, तो इसका रीजन लिखेंगे कि चूंकि परावर्तन नियम से, परावर्तन नियम से, क्योंकि हम जानते हैं कि परावर्तन के नियम से आपतन कोण बराबर होता है परावर्तन कोण। अब यहाँ पर हमें सिद्ध क्या करना है, हमें सिद्ध करना है कि जो दर्पण की वक्रता त्रिज्या होती है तो वक्रता केंद्र से ध्रुव को मिलाने वाली रेखा होती है उसे बोलते हैं वक्रता त्रिज्या। तो यहाँ पर इस सी से जो हमारी पी के पी बिंदु तक दूरी होती है उसे बोलते हैं वक्रता त्रिज्या आर, और जो हमारा मुख्य मुख्य फोकस व ध्रुव है इन दोनों के बीच की दूरी होती है उसे बोलते हैं दर्पण की फोकस दूरी। तो ये हमारी फोकस दूरी एफ। अब हमें सिद्ध करना है कि जो दर्पण की वक्रता त्रिज्या आर है वो दोगुनी होती है मुख्य फोकस एफ की, यह फोकस दूरी। यानी हमें सिद्ध करना है कि आर बराबर होती है टू एफ या, या एफ बराबर होता है आर बट्टे टू। तो ये चीज़ हमें सिद्ध करनी है। तो यहाँ पर हमने इतना तो सिद्ध कर दिया कि कोण आई बराबर है कोण आर। अब यहाँ पर हम देखते हैं कि जो ये कोण और ये कोण बराबर होंगे, क्योंकि ये हमारी जड़ जैसी आकृति बन रही है और ये हमारा एकांतर कोण। तो हम एकांतर कोण से कह सकते हैं कि कोण ये कोण और ये कोण बराबर होंगे, यानी ए एम सी कोण बराबर होगा एम सी पी के। तो लिखेंगे तो यहाँ पर ये हमारा आई है तो ये भी हो जाएगा आई, क्योंकि एकांतर कोण है। इसका रीजन लिखेंगे कि चूंकि कोण ए एम सी बराबर है हमारा कोण एम सी एफ लिख सकते हैं या पी लिख सकते हैं, तो एम सी एफ, इसका रीजन चूंकि एकांतर कोण।
एकांतर कोण। तो इस प्रकार ये कोण बराबर हो गया इसके। अब हम जानते हैं कि कोण आई बराबर है कोण आर के, यानी हम यहाँ से कह सकते हैं कि ये कोण बराबर होगा इस कोण, यानी जो ये कोण है और ये कोण दोनों बराबर होंगे। और हम जानते हैं कि जब किसी भी त्रिभुज में, ये हमारा एक त्रिभुज, जब किसी त्रिभुज में दो कोण बराबर हो जाते हैं तो उनके पास वाली जो भुजाएं होती है वो भी बराबर होंगी, यानी ये भुजा बराबर होगी इस भुजा के। तो लिखेंगे, तो यहाँ पर लिखेंगे, लिखेंगे कोण, ये कोण सी एम और एफ, कोण सी एम व एफ बराबर है कोण सी एम एफ बराबर है कोण इस कोण के, यानी एम सी एफ के, एम सी एफ के रीजन, चूंकि कोण आई बराबर है कोण आर. तो जब ये कोण इसके बराबर है तो हम कह सकते हैं कि सी एफ भुजा बराबर होगी एम एफ के। तो लिखेंगे इसलिए सी एफ भुजा बराबर होगी एम एफ के। तो जब सी एफ बराबर है एम एफ के, अब हम मान लेते हैं कि जो एम बिंदु है वो पी के एकदम नज़दीक है। तो जब एम बिंदु पी के एकदम नज़दीक होगा तो हम कह सकते हैं कि, और हम जानते हैं कि सी एफ बराबर है एम एफ के, और जब एम यहाँ पर आ जाएगा तो हम कह सकते हैं कि सी एफ बराबर हो जाएगी पी एफ के, क्योंकि एम एकदम पी के नज़दीक आ जाएगा। तो यहाँ पर ये दोनों बराबर हो जाएंगी। तो जब ये दोनों बराबर हो जाएगी तो हम कह सकते हैं कि, हम कह सकते हैं कि जो हमारी ये रेखा है मुख्य फोकस दूरी एफ से पी के बीच की दूरी, ये दोगुनी हो जाएगी, सॉरी आधी हो जाएगी आर की, क्योंकि ये टोटल are है और ये बराबर हो जाएगी इसके। तो हम यहाँ पर कह सकते हैं कि एफ बराबर हो जाएगी आर बट्टे टू। तो यहाँ पर लिखेंगे सी एफ बराबर एम एफ, तो लिखेंगे माना, माना एम बिंदु, बिंदु पी के एकदम नज़दीक है, नज़दीक है, इसलिए, इसलिए सी एफ बराबर हो जाएगी हमारी पी एफ की, पी एफ की। तो जब सी एफ बराबर हो जाएगी पी एफ की तो हम कह सकते हैं कि, हम कह सकते हैं कि जो आर, आर दूरी है सी से पी के बीच की दूरी, तो इसलिए आर बराबर हो जाएगी हमारी C F plus, C F plus P F. और हम यहाँ पर पी एफ की जगह रख सकते हैं सी एफ, तो यहाँ पर रख देंगे हम सी एफ, यानी आर बराबर होगी टू सी एफ, आर बराबर हो गई टू सी एफ के, और हम जानते हैं कि सी एफ बराबर है इस पी एफ के, यानी ये पी एफ है हमारी एफ, तो हम कह सकते हैं कि सी एफ की जगह हम लिख सकते हैं एफ यानी टू एफ। तो इस प्रकार हम सिद्ध कर सकते हैं कि आर बराबर टू एफ या, या एफ बराबर आर बटे टू, यानी वक्रता त्रिज्या दोगुनी होती है मुख्य फोकस की, या मुख्य सॉरी वक्रता त्रिज्या दोगुनी होती है फोकस दूरी की, या फोकस दूरी आधी होती है वक्रता त्रिज्या की। तो इस प्रकार ये था हमारा टॉपिक कि सिद्ध करो कि फोकस दूरी एफ वक्रता त्रिज्या आर की आधी होती है या वक्रता त्रिज्या आर फोकस दूरी एफ की दोगुनी होती है। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट कर जरूर बताना, अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। धन्यवाद।